बीरबल नौकरी की खोज में इधर उधर भटकते हुए अकबर के महल में पहुँच गए जब अकबर बीरबल से मिले तो उन्होंने पूछा आप कौन सा काम निपुन्टा के साथ कर सकते हैं बीरबल ने कहा मैं किसी भी समस्या का समाधान कर सकता हूँ अकबर को उनकी बात पर विश्वास नहीं हुआ और उन्होंने कहा कि बीरबल को उनके चार प्रशनों और पहेलियों का सही उत्तर देना होगा ताकि वह बीरबल की बात पर विश्वास कर सकें इसके अतरिक अकबर ने ये शर्ट भी रखी कि इन प्रशनों का उत्तर देने के लिए बीरबल केवल कागज का उपयोग कर सकते हैं अन्य किसी वस्तु का नहीं अकबर ने ये भी कहा कि यदि बीरबल उनके सभी चार प्रशनों का सही उत्तर दे देते हैं तो वह बीर्बल को अपने राज्य में मंत्री का पद प्रदान करेंगे। बीर्बल तुरंधी अग्बर की शर्त मान गए। आईए देखते हैं कि पहली पहली क्या है। पहली एक, कागस को मोड कर रेखाएं बनाना। अग्बर ने बीर्बल से कहा कि पहली पहली में उनके सभी प्रश्न रेखाओं से संबंधित होंगे। अग्बर ने पूछा, क्या आप सिर्फ एक कागस का उप्योग करके एक सीधी रेखा बना सकते हैं। बीर्बल मुस्कुराए और कहा, जी हां महाराज। फिर बीर्बल ने एक कागस का टुकुडा लिया और उसे दो बराबर भागों में मोड दिया। मान लीजिये कि मैं कागज के एक तरफ के हिस्से पर दिये हुए एक बिंदू P को मोड़ कर इस कागज के दूसरे हिस्से पर दिये हुए बिंदू Q के साथ इस प्रकार मिलाता हूँ. अब जबकि इन बिंदूओं को अंगूठे और एक हाथ की तरजनी से कस कर एक साथ पकड़ा गया है, फिर मैं दूसरे हाथ के अंगूठे और तरजनी से कागज की इस तह को गहरा कर सकता हूँ. फिर अगर मैं इस तरह कागज पर पड़े इस मोड के निशान को दोनों दिशाओं में गहरा कर दूँ तो मैं एक सीधी रेखा बना सकता हूँ अक्बर ने बीर्बल से पूछा वह इतना विश्वास से कैसे कह सकते हैं कि कागस पर पड़ा मोड का निशान एक सीधी रेखा है बीर्बल ने समझाया कि कागस के मोड के किसी भी बिंदू से P और Q की दूरी समान होगी गणितिये रूप में कहा जाए तो बिंदू P को सिल्वट द्वारा बनाई गई रेखा की प्रतिचाया में बिंदू Q का प्रतिबिम कहा जाएगा इसके विपरीत उसी प्रतिचाया में P Q का प्रतिबिम्ब है और इसलिए बनाई हुई रेखा निश्चित रूप से एक सीधी रेखा है लेकिन अगर मैं आपको एक बिंदू दू और आपको इस बिंदू के माध्यम से एक सीधी रेखा बनाने के लिए कहूँ तो क्या आप ऐसा कर सकते हैं? अगबर ने पूछा यह भी आसान है महराज कल्पना कीजिए कि यह एक बिंदू है अब अगर मैं सावधानी से कागस को यहां से थोड़ा सा मोड कर एक छोटी सी लकीर बनाता हूँ जो उस दिये गए बिंदू से गुजरती है और दोनों दिशाओं में इस तरह कागस को मोड कर बनी लकीर का विस्तार करती है तो हमें दिये गए बिंदू के माध्यम से एक सीधी रेखा मिल जाएगी बीरबल ने समझाया अगबर ने पूछा किसी दी गई सीधी रेखा पर लंबवत रेखा को कैसे समझाएंगे आप बीरबल सबसे पहले कागस के किनारे समानतर एक रेखा एबी बनाते हैं जैसा की चित्र में दिखाया गया है अब बीरबल कागस को इस प्रकार मोडते हैं कि दी गई रेखा एबी का एक हिस्सा अपने स्वयम के उपर मुड़ जाए एक हाथ के अंगुठे और तरजनी से रेखाओं को एक साथ पकड़ कर वह उसी विधी को दोहराते हुए जिससे उन्होंने पहले एक सीधी रेखा बनाई थी कागस को मोड़ कर एक रेखा बनाते हैं उन्होंने इस रेखा को CD कहा और कहा कि यह CD रेखा AB रेखा पर लंबवत है कागस को मोड़ कर बनाई हुई सिल्वट CD के प्रतिबिम द्वारा रेखा AB स्वयम को प्रतिबिम्बित करती है और चुकि इस विशेश स्तिथी में दी हुई रेखा AB रेखा CD को 90 डिगरी के कोण पर काटती है तो हम कह सकते हैं कि रेखा CD रेखा AB पर लंबवत है अकबर प्रभावित हुए लेकिन बीरबल को अभी और परखना चाते थे अतह उन्होंने पूछा आप दी गई किसी रेखा के एक बिंदू पर लंबवत रेखा कैसे बनाएंगे बीरबल अब तक जिस कागस का उपयोग कर रहे थे उसी कागस को मोड़ते हैं ताकि दी गई रेखा AB का एक हिस्सा स्वयम के उपर से मुड़े और ये सुनिश्चित हो सके कि कागस को मोड़ कर बनाई गई सिल्वर्ट दिये गई बिंदू P से होकर गुजरे जिससे रेखा पर दिये गई बिंदू पर एक लंबवत रेखा बन जाए अकबर ने बीरबल से पूछा आप कैसे कह सकते हैं कि P से होकर गुजरने वाला मोड़ AB पर लंबवत है बीरबल ने समझाया कि कागस को मोड़ कर बनाई गई सिल्वर्ट के द्वारा रेखा AB स्वयम को बनाई गई रेखा के प्रतिभिम में प्रतिभिम्बित करती है इस प्रतिभिम्ब में बिंदू P अपना स्वयम का प्रतिभिम्ब है चूंकि बिंदू P प्रतिभिम्ब में अपना स्वयम का प्रतिरूप है अता हम कह सकते हैं कि रेखा द्वारा एक सीधा कूण बनाया जा रहा है अतह P से होकर जाने वाला मोड AB पर लंब वत है बीरबल ने कहा मैं आपको दिये गए रेखा खंड का लंब सम्द्विभाजक भी दिखाता हूं वह कागज को इस प्रकार मोडते हैं कि दी गई रेखा AB के अंतिम बिंदु एक दूसरे से पूर्ण तया मेल खा जाएं फिर उन्होंने सावधानी से कागज को मोड कर एक सिल्वट बनाई और कहा यदि आप रेखा CD पर कोई बिंदु पाते हैं तो यह A और B से समान दूरी पर होगा और इसलिए हम कह सकते हैं कि रेखा CD रेखा AB का लंब सम्द्विभाजक है लंबवत रेखाएं सरल लगती हैं आप किसी दी गई सीधी रेखा के समान तर एक रेखा कैसे बनाएंगे अकबर ने पूछा बीरबल ने कहा मैं आपको दिखाता हूँ वह दी गई रेखा AB से पहले की तरह एक रेखा EF बनाते हैं और फिर EF के लंबवत रेखा CD को मोडते हैं चुकि रेखा AB रेखा EF के लंबवत है और रेखा CD भी रेखा EF के लंबवत है हम कह सकते हैं कि रेखा AB और रेखा CD एक दूसरे के समान तर हैं बीरबल ने समझाया अंत में यदि आप किसी दिये गए बिंदू के माध्यम से एक सीधी रेखा के समानतर एक रेखा बनाना चाहते हैं तो इसके लिए मैं दी गई रेखा AB के लंबवत में EF रेखा को P बिंदू से गुजारते हुए मोड़ूंगा और फिर अगर मैं दिये गए बिंदू P के माध्यम से एक रेखा CD को मोड़ता हूँ और जो की पहले मोड़ से बनी सिल्वट EF के लंबवत है तो मुझे दिये गए बिंदू पर दी गई रेखा AB के समानतर एक रेखा CD मिल जाएगी मैं आपकी बुद्धि मत्ता से काफी प्रभावित हूँ बीरबल लेकिन यदि आप मुझसे पुरसकार प्राप करना चाहते हैं तो मुझे आशा है कि आप मेरे 6 प्रशनों का भी सही उत्तर देंगे आप कल वापस आईए तब मैं आपसे अपना दूसरा प्रशन पूछूंगा यह जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए कि अकबर ने बीरबल से अगला प्रशन क्या पूछा और क्या बीरबल उसका सही उत्तर दे पाए